आते हैं साथियों जार्खन के संजय कश्यप जी भी गरीब बच्चों के सपनों को नई उडाने दे रहें अपने विद्यारती जिवन में संजय जी को अच्छी पुस्तकों की कमी का सामना करना पड़ा था ऐसे में उन्होंने ठान दिया कि किताबों की कमी से वे अपने ख्षेतर के बच्चों का भविश अंतकारमाई नहीं होने देंगे अपने इस मीशन की वज़र से आज वो जार्खन के कई जिलों में बच्चों के लिए लाइब्रेरी मैन बन गए हैं संजय जी ने जब अपनी नोकरी की शुरुवात की थी उन्होंने पहला पुस्ताकाल अपने पैतरुक स्थान पर बनवाया था नोकरी के दावरान उनका जहां भी ट्रांस्फर होता था वहाँ वे गरीब और आदिवासी बच्चों की पढ़ाई के लिए लाइब्रेरी खोलने के मिशन में जुट जाते हैं ऐसा करते हुए उन्होंने जारखन के कई जिलों में बच्चों के लिए लाइब्रेरी खोल दी हैं लाइब्रेरी खोलने का उनका यह अमिशन आज एक सामाजिक आंदोरन का रूप ले रहा है संजे जी हो या जतिन जी ऐसे अनेक प्रयासों के लिए मैं उनकी विशेश्च सरहना करता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों मेडिकल साइंस की दुनिया ने रिसर्ट और इनुवेशन के साथ ही अत्याधुनिक टेक्नोलोजी और करोनों के सारे काफी प्रगतिकी हैं लेकिन कुछ बिमारियां आज भी हमारे लिए बहुत बड़ी चुनोती बने हुई है ऐसी ही एक बिमारी है मस्कुलर डिस्ट्राफी कि मुख्य रुप से एक ऐसी आनुवंसिक बिमारी है जो किसी भी उम्र में हो सकती है इसमें सरीर की मास्पेश्या कमजोर होने लगती है रोगी के लिए रोज मरा के अपने छोटे छोटे कामकाच करना भी मुश्खिल हो जाता है ऐसे मरीजों के उपचार और देखभाल के लिए बड़े सेवभाव की जरुरत होती है हमारे हाँ हिमाचल प्रदेश में सोलन में एक ऐसा सेंटर है जो मस्कुलर डिस्ट्राफी के मरीजों के लिए उमीद की नई किरन बना है इस सेंटर का नाम है मानव मंदीर इसे इंडियन एसोशेशन आफ मस्कुलर डिस्ट्राफी द्वारा संचालित किया जा रहा है मानव मंदीर अपने नाम के अनुरूप ही मानव सेवा की अध्भुत मिसाल है यहां मरीजों के लिए OPD और एड्मिशन की सेवाएं तिन-चार साल पहले शुरू हुई थी मानव मंदीर में करीब पचास मरीजों के लिए बेट्स की सुविधा भी है फिज्योथरेपी, इलेक्ट्रोथरेपी और हाइट्रोथरेपी के साथ साथ योग प्राणायम के मदद से भी यहां रोग का उपचार किया जाता है साथियों हर तरह की हाई-टेक्स हुविधाओं के जरिये इस केंदर में रोग्यों के जीवन में सकारात्पक बड़लाव लाने का भी प्रयास होता है मस्कुलर डिस्ट्राफी से जुड़ी एक चुनावती इसके बारे में जागरुकता का अभावी है इसलिए यह केंदर यह माचल पदेशन ही देश भर में मरीजों के लिए जागरुकता शिवीर भी आउजित करता है सबसे ज़्यादा होसला देने वाली बात यह है कि इस संस्था का प्रभंदन मुख्यरुप से इस बिमारी से पिडित लोगी कर रहे है जैसे सामाजिक कारकरता पुर्मिला बार्दी जी इंडियन एसोशेशन आप मस्कुलर डिस्ट्रफी की अध्यक्ष बेहन संजना गोएल जी और इस एसोशेशन के गठन में अहम भूमिका निभाने वाले स्रिमान विपूल गोएल जी इस संसान के लिए बहुत एहम भूमिका निभा रहे हैं मानव मंदीर को हस्पिटल और रिसर्ट सेंटर के तौर पर विक्सित करने की कोशिशें भी जारी हैं इससे यहां मरीजों को और बहतर इलाज मिल सकेगा मैं इस देशा मैं प्रयासरत सभी लोगों की रदय से सराना करता हूं साथ ही मस्कुलर डिस्ट्रोफिक का सामना कर रहे सभी लोगों की बहतरी की कामना करता हूं मेरे प्यारे देश्वासियों आज मन की बात में हमने देश्वासियों के जिन रचनात्मक थामाजिक कारियों की चर्चा की वो देश की उर्जा और उत्सा के उधारण है आज हर देश्वासि किसी न किसी ख्षेत्र में हर स्तर पर देश के लिए कुछ अलग से काम करने का प् हमारे एक बुनकर साथ ही ने अपने जिम्मेदारी समझी उसे निभाने के लिए आगे आए इसी तरह कोई परियावरन के लिए प्रयास कर रहा है कोई पानी के लिए काम कर रहा है कितने ही लोग सिक्षा चिकित्सा और साइंस टेकनोलोजी से लेकर संस्कूरती परंपराओं तक साथान में काम कर रहे हैं ऐसा इसलिए क्योंकि आज हमारा हर नागरिक अपने कर्तव्य को समझ रहा है जब ऐसी कर्तव्य भावना किसी राष्ट के नागरिकों में आ जाती है तो उसका स्वर्णिम भविश्य अपने आपका हो जाता है और देश के ही स्वर्णिम भवि मैं एक बार फिर देश वांशियों को उनके प्रयासों के लिए नमन करता हूं अगले महिने हम फिर मिलेंगे और ऐसे ही कई और उत्साहवर्थक विश्यों पर जरूर बात करेंगे अपने सुझाव और विचार जरूर भेचते रहेगा आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद